बिहार में विधानसभा में सोमवार को नीतीश कुमार को अपना बहुमत साबित करना है। JDU, BJP और RJD का जो अपने अपने विधायक हैं, महागठबंधन एक तरफ, कांग्रेस भी उसमें, लेफ्ट भी उसमें, और एक तरफ एनडीए, अपने अपने विधायकों को एकजुट रहने का दावा कर रहे हैं। सब कह रहे हैं कि कोई कुछ नहीं टूट रहा है, पर दोनों तरफ से ये भी दावे करे जा रहे हैं कि खेल होना बाकी है। आज JDU विधायक दल की बैठक में सभी 45 विधायक नहीं पहुंचे। JDU की बैठक में 3 विधायक गैर हाजिर रहे, जिसे लेकर अब सवाल उठ रहे हैं। हालांकि JDU विधायक गोपाल मंडल ने कहा कि जो विधायक बैठक में नहीं आए हैं वो हमारे संपर्क में हैं, कोई खेला वेला नहीं हो रहा है। Floor Test से पहले RJD के सभी विधायक तेजस्वी यादव के घर पर हैं। वहीं टूट के डर से हैदराबाद के रिजॉर्ट्स में रह रहे कांग्रेस के विधायक पटना वापस आ गए हैं। कांग्रेस विधायक दल के नेता डॉक्टर शकील अहमद ने कहा कि Floor Test में जबरदस्त आपको कुछ खेल देखने को मिलेगा। कल सच्चाई की जीत होगी। इस बीच पटना में BJP विधायक दल की बैठक शुरू हो गई।
सोमवार को बिहार विधानसभा में हो रहे बहुमत परीक्षण से पहले रविवार को सत्तारूढ़ JDU के विधायकों की एक और बैठक हुई। शालिनी मिश्रा जैसे कुछ विधायक जो शुक्रवार की बैठक में मौजूद नहीं थे, वो भी इस बैठक में पहुंचे, लेकिन कम से कम 3 विधायक अभी भी गैर हाजिर रहे। लेकिन JDU नेताओं का कहना है कि सब पार्टी व्हिप के मुताबिक ही वोट करेंगे।
Floor Test में 101% उत्तीर्ण होंगे, कोई बिना रोक ठोक के। और Floor Test में विपक्ष टिकेगा भी नहीं, Floor Test में वो वोटिंग भी नहीं कराएगा, उनको तो मालूम है अपनी संख्या।
JDU की सहयोगी BJP अपने सभी विधायकों को बोधगया से रविवार को पटना ले आई, लेकिन BJP के भी 2 विधायक का अभी तक पता नहीं चल रहा। BJP ये सुनिश्चित करना चाहती है कि वो भी बहुमत परीक्षण में नीतीश कुमार का साथ दें। उधर RJD नेता तेजस्वी यादव के सरकारी घर में RJD के सभी विधायकों ने लगातार दूसरी रात भी गुजारी। टाइम पास करने के लिए गीत संगीत भी हुआ। BJP ने सवाल किया कि तेजस्वी यादव इतने क्यों डरे हुए हैं।
बिहार की राजनीति में ये सब देख के अच्छा लगता है कि आजकल क्रिकेट भी हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय भी हो रही है, लेकिन पूर्व उप मुख्यमंत्री के बंगले में उनके विधायक क्यों बंद हैं, ये बड़े गंभीर सवाल।
विधायकों को बंधक बना करके रखा जा रहा है।
अरे नहीं, ये बात तो कांग्रेस RJD से पूछिए।
पूर्व मुख्यमंत्री के बंगले में क्यों लोग कैद हैं?
उधर कांग्रेस अपने सभी विधायकों को हैदराबाद से पटना वापस ले आई है। RJD कांग्रेस महागठबंधन के नेता बहुमत परीक्षण से पहले स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी कर रहे हैं।
हम सब एकजुट हैं लोकतंत्र बचाने के लिए। बच्चा बच्चा इस बिहार का कल के दिन का इंतजार कर रहा है। हमारी ओर से ये चीजें स्पष्ट है कि हम संविधान के दायरे में चलने के लिए मजबूर करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के आलोक में चीजें चाहेंगे और सुप्रीम कोर्ट के आलोक में निर्णय होगा। हमारा पूरा विश्वास है, क्योंकि पहला का अभिभाषण के बाद कार्यावली में पहली चीज स्पीकर साहब के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव है।
एनडीए के नेताओं को यकीन है कि उनके पास बहुमत के लिए जरूरी 122 लोगों का समर्थन है, इसलिए बहुमत परीक्षण को लेकर किसी भी तरह की अटकलबाजी को वो खारिज कर रहे हैं। पटना से मनीष कुमार की रिपोर्ट, NDTV India.
तो अब ये कल एक बड़ा इसके ऊपर अब कुछ खेला होगा नहीं होगा, क्या नीतीश कुमार एक बार फिर आसानी से मुख्यमंत्री बने रह जाएंगे, ये सब सवाल जो हैं इनका कल जवाब मिल जाएगा। इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस पर राजीव रंजन साहब जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं JDU के। हमारे साथ प्रोफेसर अनवर पाशा साहब जुड़ रहे हैं, RJD के प्रवक्ता हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत। लेकिन उससे पहले जरा JDU की तरफ से क्या बयान आया वो भी आपको जरा सुनवा देते हैं।
रहेंगे, हमारे संपर्क में है, हमारे संपर्क में है, मेरे संपर्क, हाँ हाँ, डेरा पर है। अरे चलिए ना, सुबह रहेगी वो। अरे अरे कहाँ कौन है? कल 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 सरकार बनेगी, इसमें दो मत नहीं है। कोई खेला नहीं, कोई खेला नहीं, कोई खेला नहीं है। अरे नहीं चलेगा।
जो नहीं आए क्या?
हाँ? दो तीन आदमी, हाँ दो तीन।
खेला होगा, आप लोग के समझ में आ ही रहा चीजें। कोई कुछ लोग भोज में नहीं जा रहे हैं, कहीं कुछ जा नहीं रहे हैं, तो कल आप देख लेंगे क्या होगा। सच्चाई की जीत होगी, न्याय की जीत होगी, गलत प्रक्रिया जो अपनाई गई है उसके खिलाफ की जीत होगी।
राजीव रंजन साहब, खेला होगा खेला होगा बार बार कह रहा है विपक्ष। आपके 3 एमएलए बताया जा रहा है पहुंचे नहीं JDU के वहां पर, BJP के भी 2 एमएलए नदारद हैं, तो क्या धड़कनें बढ़ी हुई हैं आज रात?
देखिए, जब ये पोस्ट फ्लोर टेस्ट जब आप एनालिसिस के लिए बैठेंगे तो फिर यही बात कहने वाले लोग कल मातम कुर्सी में होंगे।
परिणाम को लेकर के उन्हें भी पता है जो ख्याली पुलाव पका रहे हैं, और हमें भी पता है परिणाम क्या होना है। उनको अपनी संख्या का पता है, हमें भी अपनी संख्या का पता है। हम आश्वस्त हैं, कहीं कोई दुविधा नहीं है। डर अगर इनके अंदर नहीं होता तो हैदराबाद जाने की जरूरत नहीं होती, विधायकों को तेजस्वी जी के निवास में कैद नहीं किया गया होता। हमारे विधायक तो आजाद हैं, और जिन तीन विधायकों को लेकर के आज शिगुफे, अफवाह, कयास, अटकलबाजियां, वो पहले से ही पार्टी के नेताओं के संपर्क में रहे हैं। उन्होंने अनुमति लेकर कुछ आवश्यक कार्यों के लिए बाहर जाने का फैसला किया था।
पर रंजन साहब, अगर उनके ऊपर आप आरोप लगाते हैं कि देखिए तेजस्वी यादव डरे हुए हैं, अपने घर में सारे विधायकों को रुकाए हुए हैं, कांग्रेस अपने विधायकों को हैदराबाद भेज रही है, आपने भी 2 दिन का नाम तो BJP कुछ भी दे दे उसको कि विधायकों की ट्रेनिंग के लिए उनको लेके जा रहे हैं, डर तो कहीं BJP को भी है, बसों में बैठाकर अपने सारे विधायकों को ले गए बोध गया।
समय पर वो सारे लोग रहे। देखिए अंकित जी, जनता दल यूनाइटेड की ओर से तो ऐसी कोई कवायद नहीं हुई, और भारतीय जनता पार्टी का एक कैलेंडर होता है उनके एक्टिविटीज, जिसमें सारे कार्यक्रम बदस्तूर चलते रहते हैं। उनके कैलेंडर के हिसाब से वो शिविर की तारीख थी और वो आश्वस्त है।
जी
इस अलायंस में, ये नेचुरल अलायंस है, कहीं कोई कठिनाई नहीं है। हमारे एमएलए ये भी जानते हैं कि वो डूबती नाव पर कोई इधर से उधर नहीं जाना चाहेगा। जीत के लिए भी हम आश्वस्त हैं, 40 सीटों के लिए।
नहीं, ये तो बात आपने बिल्कुल बढ़िया कही कि डूबती नाव पे नहीं जाना चाहता। शायद इसी बात को जो नेचुरल अलायंस को, मौका परस्ती को नेचुरल अलायंस का नाम देकर आप भी अब इस तरफ आ गए, क्योंकि आपको ही पता है कि शायद मोदी जी के साथ ही आने में फायदा होगा। लेकिन पाशा साहब, खेले की बात तो बार बार कर रहा है कांग्रेस और RJD, अपने खुद के विधायकों को आपको एक साथ इकट्ठा रखना पड़ रहा है, कांग्रेस को हैदराबाद भेजना पड़ रहा है, तो खेला किस तरफ होगा?
जी
आपकी तरफ तो कहीं खेला नहीं हो रहा है।
देखिए अंकित जी, खेला कैसा हो रहा है, कौन कर रहा है, ये आपको चेहरे से मालूम पड़ रहा है। अभी आपने चेहरे का रुख देखा, रूप देखा। विजय चौधरी जी के घर पे भी जो संवाददाता से बात कर रहे थे विधायकों की अनुपस्थिति के बारे में, तो उनके चेहरे पर भी जो कुछ था भाव वो आपने पढ़ दिया होगा। तो कौन भाव इस तरह के भाव से किसके बारे में क्या स्थिति है किसकी, वो साफ हो जाती है। असल में फ्लोर पे जो कल टेस्ट होगा या उसमें जो कुछ भी होगा वो बिल्कुल साफ है सामने, बिल्कुल वो बिल्कुल साफ है कि ये जो लड़ाई है ये लोकतंत्र की रक्षा की लड़ाई है, संविधान की रक्षा की लड़ाई है, नैतिकता की भी लड़ाई है, विचारधारा को भी कायम रखने की लड़ाई है।
क्योंकि जो परिस्थितियां आज बन गई हैं उसमें जिस तरह से अनैतिक रूप से JDU को तोड़ करके भाजपा ने अपने साथ लाने की कोशिश की और उसमें कामयाब रहे उनको तोड़ने में, वहां ये बता रहे हैं ना, स्वाभाविक ये गठबंधन है। ये विचारों के स्तर पर आरएसएस से BJP से क्या संबंध है नीतीश जी के विचार का, नीतीश जी के विचारधारा?
पर पाशा साहब, ये क्या अनैतिक और इस तरह की बातें आप भी कर रहे हैं? कुछ दिन पहले जब नीतीश कुमार BJP को छोड़ के आपके साथ आए थे वो नैतिक था, वो बिल्कुल ठीक था।
देखिए, ऐसा है कि हम
अब वो वापस चले गए तो वो अनैतिक हो गया, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट हो गया, वो आप राजनीति की, लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई हो गई।
तो सामाजिक तो ये अंकित जी, हम तो सामाजिक जो न्याय है उसकी राह पर चल रहे हैं, जो समाजवाद की विचारधारा है उसकी राह पर चल रहे हैं। नीतीश जी उस विचारधारा का हिस्सा रहे हैं, वो टूट कर गए थे और जब वहां से टूट करके आए, वो जब वहां उनकी पार्टी टूटने लगी तो वहां से जब आए तो उस वक्त हमने उनको स्वीकार किया, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि हम उनको मानते रहे हैं अब तक कि वो उस विचारधारा से जुड़े हुए रहे। लेकिन अभी जो घटना हुई है उससे जिस तरह का नैतिक हरास हुआ है नीतीश कुमार जी का भी और उनकी पार्टी के तमाम एमएलए में एक विरोध तो है। एक वहां
तो कल अगर नीतीश कुमार वापस आ जाएंगे तो आप फिर मान जाएंगे, फिर कहेंगे ये जो सामाजिक लड़ाई है वो वापस आ गए।
ये तो समय बताएगा, ये समय बताएगा कि नीतीश कुमार जी आएंगे तो उस समय उनके साथ क्या सुलूक होगा, या जहां गए हैं उनका सुलूक क्या उनके साथ होगा वहां पे कल होकर के।
ठीक है, तो राजीव रंजन साहब, कितने आश्वस्त हैं आप कि कल नीतीश कुमार के नेतृत्व में एक बार फिर से सरकार सुरक्षित तौर पर बनती आपको दिखाई पड़ रही है?
तो देखिए।
100%, कहीं कोई दुविधा नहीं, कहीं कोई असमंजस नहीं। और चेहरे पढ़ने की अगर कवायद में है अनवर पाशा साहब, तो अपने नेताओं के चेहरे पढ़ लीजिए। विजय चौधरी जी के चेहरे पर आत्मविश्वास था जिसको आप पता नहीं क्या पढ़ रहे हैं। मैं नहीं जानता हूँ चेहरों को पढ़ने के लिए अलग अलग तरीके के नजर की जरूरत होती होगी। सब लोग समझ जाते हैं सच क्या है, और सच आपको भी पता है। क्यों डरे हुए हैं आपके लोग, हैदराबाद क्यों जा रहे हैं, क्यों तेजस्वी जी के घर पर बैठे हुए हैं, हमारे एमएलए तो घूम रहे हैं। देखिए, सवाल वो नहीं है। और ये नैतिकता की परिभाषा नीतीश कुमार जी एनडीए के लंबे दौर में, अगर पिछले कुछ वर्षों में अगर देखा जाए, एनडीए से अलग होना, जाना और आना, लेकिन एनडीए के साथ काफी लंबा दौर अटल जी से लेकर काफी लंबे समय तक वो एनडीए का हिस्सा रहे हैं।
जी
और एक सवाल है, मैं इस पर नहीं जाऊंगा कि किस बात को कब क्या कहना चाहिए, ये तो समय बताएगा।
सर, देखिए जी जी
RJD को अभी जो कुछ कहना है वो कह सकते हैं, लेकिन सरकार चलाने के लिए भी चलाने का चरित्र विकसित करना होगा। अगर केवल स्थानांतरण, पदस्थापन और मंत्रियों के जो स्वेच्छाचारिता के जो किस्से हैं कि कोई सनातन पर बोल रहा है, कोई विभागीय मंत्री से लड़ रहा है, सरकार चलाना और जनता से किए वायदों को पूरा उतारना, ये बेहद अहम है।
रंजन साहब, अब ये तो अब कल की बात हो गई, आज की बात तो ये अब कल की बात ये होगी कि आपकी सरकार दोबारा कैसे बनती है, कितनी आसानी से आप ये नंबर्स हासिल कर पाते हैं। लेकिन बात तो ये है कि बिहार की जनता को तय करना है कि क्या उनको अभी भी अपने भविष्य की जो स्टीयरिंग है वो एक ऐसे ड्राइवर को देनी है जो पता नहीं बात बात पे गाड़ी अपनी बदलते रहते हैं, या फिर ऐसे लोगों के हाथ में देनी है जो कम से कम उनको जो कहे 5 साल तक उसको निभाते हुए नजर आए। अब ये बिहार की जनता को 2014 में और उसके बाद 2024 में, माफ कीजिएगा, और उसके बाद 2025 में तय करना है। आप दोनों को हमारी शुभकामनाएं। कल Floor Test है, कल आप लोगों के एमएलए तय करेंगे कि ऊंट किस करवट बैठता है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने राज्यसभा चुनाव के लिए अपने 14 उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। उत्तर प्रदेश से कांग्रेस के पूर्व नेता जो BJP में हैं आरपीएन सिंह को राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया गया है। सुधांशु त्रिवेदी को एक बार फिर BJP ने राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया है। 7 नेताओं को BJP ने राज्यसभा भेजने का फैसला किया है। हरियाणा से सुभाष बराला, बिहार से धर्मशिला गुप्ता और भीम सिंह को राज्यसभा भेजने का फैसला किया गया है। बिहार में जीतन राम मांझी और सुशील मोदी का पत्ता कट गया। दोनों पर चर्चा थी कि इनको सुशील मोदी को दोबारा रिपीट करा जाएगा और जीतन राम मांझी को भी भेजा जा सकता है, तो उनको यहां से नहीं भेजा गया है। तो ये क्या, किस तरीके से जीतन राम मांझी को ना भेजना कैसे आगे काम आएगा BJP के या मुश्किल पड़ेगी, ये देखना होगा। रणवीर हमारे सहयोगी लखनऊ से इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रणवीर, आरपीएन सिंह को भेज रहे हैं, कांग्रेस को कहीं ना कहीं इसकी टीस जरूर दिखाई पड़ेगी। दूसरे कांग्रेस के बड़े नेता हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया के बाद जिसने BJP में गए, पाला बदला और उनको राज्यसभा का टिकट मिला। सुधांशु त्रिवेदी को वापस भेजकर कम से कम BJP ये मैसेज दे रही है कि सुधांशु त्रिवेदी जैसे वक्ता की उनको राज्यसभा में आवश्यकता है।
देखिए, जिस इस लिस्ट को अगर ध्यान से देखिए, 10 सीटें यूपी में खाली हुई हैं और इसमें 7 सीटें भारतीय जनता पार्टी को आराम से मिल रही थी। एक सुधांशु त्रिवेदी को छोड़ के कोई भी नाम रिपीट नहीं किया गया है। दूसरा, आरपीएन सिंह जो कांग्रेस से आए थे, लंबे समय से भाजपा में काम कर रहे थे अभी, और उम्मीद थी कि 2024 में इनको कुशीनगर से फिर से टिकट मिल सकता है, लेकिन इनको राज्यसभा भेज दिया गया, यानी कि BJP चुनाव लड़ाने के मूड में नहीं है। इसमें कास्ट कॉम्बिनेशन का भी ध्यान रखा गया है। 2 महिलाओं को पहले तो राज्यसभा भेजा गया है, संगीता बलवंत और साधना सिंह। कास्ट कॉम्बिनेशन की जो बात है उसमें एक राजपूत, एक ब्राह्मण, 2 ओबीसी, एक जाट, एक जैन, इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने जो कास्ट कॉम्बिनेशन रखा है उसमें आप देखिए कि कुर्मी वोटों की बहुत बहुतायत है यूपी में, तो अमरपाल मौर्य जो कि केशव मौर्य के करीबी हैं, उनको राज्यसभा का टिकट मिला है, उसके कोयरी समाज से आते हैं। दूसरा, आप आरपीएन सिंह को देखिए, कुर्मी समाज से आते हैं, सुधांशु त्रिवेदी ब्राह्मण है, संगीता बलवंत निषाद जाति की हैं, साधना सिंह राजपूत हैं, नवीन जैन जो हैं वो जैन समाज से आते हैं और एक जाट तेजपाल सिंह। तो कास्ट कॉम्बिनेशन का भी कोशिश हुआ है, महिला और पुरुषों का एक जो सामंजस्य है उसको बनाने की भी कोशिश हुई है। भारतीय जनता पार्टी चौंकाने वाले फैसले लेती है। काफी समय से कुमार विश्वास का नाम चल रहा था कि वो यूपी से राज्यसभा जा सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, किसी का नाम रिपीट नहीं हुआ सुधांशु त्रिवेदी को छोड़ के।
जी
चूंकि पिछले कुछ सालों में सुधांशु त्रिवेदी ने कई ऐसे डिबेट्स और जगहों पर भाषण देकर के ये प्रूव किया है कि वो भारतीय जनता पार्टी के लिए एक असेट है, लेकिन बाकी जो 6 नाम हैं वो सब रिपीट हुए हैं।
जी
जी।
रणवीर, बहुत बहुत शुक्रिया। 2024 से पहले भारतीय जनता पार्टी अपने जो समीकरण है उसको भी बैठाती हुई कहीं ना कहीं, और राज्यसभा से भी विभिन्न जो कास्ट हैं, जो जातियां हैं, उनको भी एक मैसेज देने की कोशिश की गई है। छोटा सा एक ब्रेक लेके वापस आ रहे हैं, बने रहिए हमारे साथ, खबरों का सिलसिला जारी है। 13 फरवरी को दिल्ली चलो आंदोलन के लिए पंजाब और हरियाणा से किसान रवाना होने लगे हैं। इसे लेकर पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में हाई अलर्ट घोषित किया गया है। पंजाब हरियाणा बॉर्डर सील कर दिया गया है। दिल्ली में भी सिंधु और टीकरी बॉर्डर पर बैरिकेडिंग की गई है और सुरक्षा बढ़ा दी गई है। किसानों को रोकने के लिए बैरिकेड, क्रेन और बड़े बड़े कंटेनर लगा दिए गए। दिल्ली पुलिस के कमिश्नर गाजीपुर बॉर्डर पर सुरक्षा के इंतजामों का जायजा लेते दिखाई पड़े। हालात को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी भी जारी की। दिल्ली पुलिस ने लोगों को आगाह किया है कि प्रभावित इलाकों से होकर ना जाएं। सिंधु बॉर्डर पर सोमवार से कमर्शियल गाड़ियों की आवाजाही रोकने की खबर भी आ रही है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने किसानों के आंदोलन को लेकर केंद्र पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि किसानों को जायज मांग मान ली जाए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पंजाब को देश से बाहर ना समझा जाए। वहीं कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी सरकार के ऊपर किसानों के ऊपर अत्याचार करने का आरोप लगाया है।
दिल्ली और हरियाणा के बीच सिंघू बॉर्डर पर कटीले तार बिछाए जा रहे हैं।
रेत की बोरियों के ढेर खड़े किए जा रहे हैं, सीमेंट के बड़े बड़े बैरिकेड लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा रास्ता रोकने के लिए क्रेन और कंटेनर भी लगाए गए हैं। यही नहीं, निगरानी के लिए ये सीसीटीवी कैमरे और ऐलान के लिए स्पीकर लगाए गए हैं। आंसू गैस के गोले दागकर मॉक ड्रिल भी की जा रही है। ये सारी तैयारी उन किसानों को रोकने के लिए की जा रही है जिन्होंने 13 फरवरी को दिल्ली कूच का ऐलान किया है।
खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक ये बात भी सामने आई है कि किसान जो ट्रैक्टर मार्च है या जो ट्रैक्टरों से रिहर्सल है वो काफ़ी पहले से कर रहे हैं और अब तक ऐसी 40 रिहर्सल हो चुकी हैं, जिसमें से 30 रिहर्सल पंजाब में हुई हैं और 10 रिहर्सल हरियाणा में हुई हैं। ट्रैक्टरों को मॉडिफाई किया जा रहा है जिससे कि वो दिल्ली में घुस पाएँ। तो इस बार दिल्ली पुलिस ने तैयारियां की हैं। दिल्ली की सभी सीमाओं को सील किया जा रहा है और साथ में बड़े पैमाने पर इन सीमाओं पर दिल्ली पुलिस के जवानों के अलावा जो पैरामिलिट्री फोर्स के जवान हैं उनको तैनात किया जा रहा है।
पिछली बार दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन करीब साल भर तक चलता रहा था। 26 नवंबर 2020 से शुरू होकर 9 दिसंबर 2021 तक। इस बार भी किसानों ने खास तैयारियां की हैं। आंदोलन के लिए किसान संगठन ट्रैक्टरों से 40 बार रिहर्सल और मार्च कर चुके हैं। 13 फरवरी को 15 से 20 हजार किसान 2000 से 2500 ट्रैक्टरों के साथ आ सकते हैं। अब तक इस आंदोलन को लेकर किसान संगठन 100 से ज्यादा मीटिंग कर चुके हैं। ये भी सूचना मिली है कि असामाजिक तत्व इस आंदोलन में शामिल होकर कानून व्यवस्था बिगाड़ सकते हैं। कुछ किसान गुपचुप तरीके से पहले आकर प्रधानमंत्री, गृहमंत्री, कृषि मंत्री और BJP के बड़े नेताओं के घर के बाहर इकट्ठा हो सकते हैं। खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली में घुसने के लिए बच्चों और महिलाओं को भी आगे किया जा सकता है। किसान आंदोलन के दौरान कोई अफवाह ना फैलाई जा सके, इसलिए सोशल मीडिया की भी निगरानी की जा रही है।
जो किसान है वो फिलहाल बताया ये जा रहा है कि बहुत ही भारी तादाद में इस बार आने वाले हैं फिर से, और साथ ही जो है वो कम से कम 2 से 2,500 ट्रैक्टर्स के साथ यहाँ पर कूच दिल्ली की तरफ कूच करेंगे। तो उससे निपटने के लिए फिलहाल दिल्ली पुलिस ने देखिए किस तरीके से यहाँ पर सीमेंटेड बैरिकेड्स लगा रखे हैं। उसके अलावा यहाँ पर जो छोटे बैरिकेड्स होते हैं जो कि टायर वगैरह रोकने के लिए होते हैं वो यहाँ पर पहले से लगा दिए गए हैं, इनका इस्तेमाल किया जाएगा। उसके अलावा देखिए भारी मात्रा में यहाँ पर आपको पुलिस बैरिकेड्स दिखाई दे रहे होंगे। आमतौर पर ऐसी हालातों में जो प्रोटेस्टर्स होते हैं वो बैरिकेड्स के ऊपर से छलांग लगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो इस बार ऐसा ना कर सके, इसलिए इन पर देखिए तारें बिछाई गई है।
खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक कुछ विपक्षी पार्टियां और कई संगठन भी इस आंदोलन में हिस्सा ले सकते हैं।
किसान इस बार दिल्ली में ना घुसने पाए, इसलिए दिल्ली पुलिस हर तरह की तैयारी कर रही है। हालांकि देखना यह भी होगा कि सरकार और किसानों के बीच बातचीत का नतीजा क्या होता है। दिल्ली के सिंघू बॉर्डर से कैमरामैन स्टीफन के साथ मैं मुकेश सिंह सेंगर, NDTV India.
हल्द्वानी में हुई जबरदस्त हिंसा के बाद अब आरोपियों की गिरफ्तारी की कार्रवाई तेज हो गई है। अब तक 30 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। हालांकि मास्टरमाइंड अब्दुल मली अभी तक फरार है। हल्द्वानी में अब हालात सामान्य हो रहे हैं। सोमवार से स्कूल भी खोल दिए जाएंगे।
हल्द्वानी के बनभूलपुरा में हिंसा के बाद अब पुलिस आरोपियों की धरपकड़ इस तरह से कर रही है। 50 से ज्यादा लोगों को हिरासत में ले लिया गया है। मामले की जांच के बाद घटना के मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक के बारे में कई खुलासे हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि अब्दुल मलिक एक बड़ा ठेकेदार है जो पैसे और राजनीतिक रसूख के दम पर कई सरकारी जमीनों पर कब्जा कर चुका है।
अब्दुल मलिक हल्द्वानी का जो एक पुराना ठेकेदार है, करीब सालों सालों पुराना ये ठेकेदार है। इसका खासतौर से अगर काम की बात की जाए तो जो बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन की साइट्स होती हैं वो ये काम करता है, पुल का निर्माण हो उसका काम इसके द्वारा किया जाता है। और जो हल्द्वानी की जो रेलवे लाइन है, जैसा इसका कहना है पूर्व में भी कि जो हल्द्वानी की रेलवे लाइन है उसको भी इनके लोगों के द्वारा बिछाई गई है। तो एक बड़ा कॉन्ट्रैक्टर है। साथ ही साथ जो नजूल की जमीनें हैं जिसका मालिक नगर निगम होता है, उस पर भी इसके और इसके जो पूरी टीम है उसके द्वारा अवैध कब्जा किया गया।
इसमें क्या अब्दुल मलिक के भी कुछ साथी हैं जिनको हिरासत में लिया है? अब तक किन किन लोगों को गिरफ्तार किया गया है?
जी, अभी तक बात की जाए तो जो एसएसपी नैनीताल का बयान है, आधिकारिक बयान, उसमें उन्होंने 5 लोगों की गिरफ्तारी बताई है, जिसमें समाजवादी पार्टी के एक नेता हैं अब्दुल मतीन सिद्दीकी, उनके भाई जावेद सिद्दीकी हैं।
सरकार ने सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए केंद्रीय पुलिस बल की 4 अतिरिक्त कंपनियां मांगी हैं। घटना की न्यायिक जांच के आदेश भी दिए गए हैं। सीसीटीवी फुटेज और अन्य वीडियोस के फॉरेंसिक आकलन के बाद आरोपियों को पकड़ा जा रहा है।
सीसीटीवी फुटेज का मिलान किया जा रहा है और जो भी लोग उस पथराव में शामिल थे उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है।
लेकिन कई परिवारों को इस हिंसा ने हमेशा के लिए जख्म दे दिए। 24 साल के प्रकाश सिंह इस हिंसा की भेंट चढ़ गए। अपनी 5 बहनों और बुजुर्ग माता-पिता का वो ही सहारा था। मजदूरी के लिए बिहार के आरा जिले से हल्द्वानी पहुंचे थे, तभी रेलवे स्टेशन के नजदीक बनभूलपुरा की हिंसा के शिकार हो गए। अब 4 दिन बाद परिजन उनका शव लेने पहुंचे हैं।
परिवार में उनके माता पिता हैं, बुजुर्ग हैं। स्थिति बहुत दयनीय है। स्थिति ये है कि ये जब तक हैं तभी तक उनका व्यवस्था ही चल रहा है, नहीं तो ये स्थिति में नहीं है कि घर का खेती भी लोग करा पाएँ।
अच्छा, तो मतलब प्रकाश सिंह की ही मजदूरी से सब चलता था पूरा?
हाँ, चलता था। और भी दो बहन भी हैं, पूरी स्थिति उन्हीं पे था, परिवार पूरा बिखर गया।
राहत की बात यह है कि हल्द्वानी के हालात अब धीरे धीरे सामान्य हो रहे हैं। इंटरनेट सेवा को बहाल कर दिया गया है। दिहाड़ी मजदूरों के लिए ये 4 दिन भारी मुसीबत कर रहे हैं। 4 दिन कर्फ्यू रहा, क्या कहेंगे? हिंसा इस तरीके से होनी चाहिए, शहर बंद होना चाहिए?
नहीं, नहीं होना चाहिए था। शहर तो बंद एहतियात के तौर पे किया गया था, लेकिन हिंसा गलत हो गई।
हाँ, गलत हो गई। हल्द्वानी में पहले कभी?
बहुत साल पहले हुई थी, लेकिन ऐसा तांडव आज तक नहीं देखा गया।
एक आदमी जो गलती करता है वो सारे समाज को भ्रष्ट करता है, सारे लोगों की जान लेता है। तो ऐसे आदमी को पहले ही पता सूचित होना चाहिए कि गलती इसकी है, बाकियों को उसमें धकेलने की जरूरत क्या है। 50 आदमी तुमने एक आदमी के पीछे 500 लगा दिए हैं, आधे मरे आधे जिंदे रहे, अच्छी बात है।
मेरे को तो साहब यहाँ कम से कम 50 साल से ऊपर हो गया हल्द्वानी में रहते हुए, पहली बार ऐसा हादसा वो देखा है। मतलब बहुत घिनौनी हरकत करी है, सही शब्दों में कहा जाए तो। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक सुरक्षा कर्मियों के ऊपर पत्थरबाजी करना, एक तो गलतियां कर रहे हो आप, ऊपर से भाई अतिक्रमण कर रखा है आपने, आपके पास कुछ उसके पेपर मौजूद नहीं है, ऊपर से तो आप दादागिरी दिखा रहे हो, कोई तरीका थोड़ी है इनका।
हम तो देखिए चाहते हैं कि अब जो कुछ भी हुआ है वो इंतहाई अफसोस के हुआ, और उसमें जो लोग घायल हुए, जो शहीद हुए, जिनकी जानें गईं, अब ये सब सूरत हाल बिगड़ गई, लेकिन अब इसको सामान्य किया जाना चाहिए, अब रिलीफ मिलना चाहिए और जो कर्फ्यू की स्थिति है उसमें ढील मिलनी चाहिए।
फिलहाल हिंसाग्रस्त बनभूलपुरा का इलाका सुनसान पड़ा है। गश्त करती पुलिस की गाड़ियों के सायरन ही इलाके की खामोशी को तोड़ते हैं। बहुत सारे लोग कर्फ्यूग्रस्त इलाके से पलायन कर रिश्तेदारों के यहाँ जा चुके हैं। सब यही दुआ कर रहे हैं कि ये हिंसा फिर न भड़के। हल्द्वानी से हर्ष रावत और संजय कौशिक के साथ रवीश रंजन शुक्ला, NDTV India.
खबर मध्य प्रदेश के सतना से। सतना के जिला अस्पताल में आज थ्री इडियट्स जैसा एक जो फिल्म थी उसका जैसा एक सीन देखने को मिला। दुखद जरूर है। एक शख्स मरीज को दिखाने के लिए अपनी बाइक पर बैठाकर इमरजेंसी वार्ड तक पहुंच गया। सिक्योरिटी गार्ड्स ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो सीधे अंदर पहुंच गया। बाइक अंदर जाने से अस्पताल में अफरा तफरी मच गई। घटना के बाद अस्पताल प्रशासन ने युवक को जमकर फटकार भी लगाई। युवक अपने दादा को, जो गंभीर हालत में थे, उन्हें लेकर अस्पताल आया था।